आज हम इस वीडियो में गुलाब के पौधे की कलम की कटिंग और लगाने का सरल तरीका बताएंगे मित्रों, अभी मानसून आगया है रिमजिम रिमजिम बारिस हो रही है मौसम भी खुसनुमा है ऐसे में हम गुलाब की कटिंग आसानी से लगा सकते हैं हमारी कलम जरूर लगेगी ऐसे में कटिंग कैसे करनी है और गाना कैसे है इसके बारे में हम आपको बताएंगे मैंने अभी कुछ दिन पहले गुलाब और गुड़हल की कलम लगा रखी है और तक्रिबन हथे भर पहले का है लेकिन हमें ऐसा लगता है कि कोई ऐसा कलम नहीं है जो कि नहीं लगा है सब लग चुके हैं देखिए इसमें भी बट्स निकल आई है गुलाब का है ये कलम इनमें भी देखिए बट्स निकली क्या पत्ती बन गया बन गई है और इनमें सब में देखिए ओई ऐसा नहीं है जिसमें बट्स या पत्ती ना आ गई हो और हाड़ी छ प्रक्सर से देखिए इसमें रेता भी मिला हुआ है और गुलाब गुड़हल दोनों लगाया हुआ है काफी अच्छा यह देखिए गुड़हल का है यह और यह बताएंगे किस तरीके से अपने कटिंग को लगाना है खास तर से हमने जो भी कटिंग लगाया है कोशिस हमने यही किया है कि उनको बोरियों में लगाया जाए और ये बोरी भी हमने खुद ही इसको बनाई है और इसको जब थोड़ा ये बड़ा हो जाता है तो हमने इस तरीके से इसको लगाया हुआ है कि इसको जिसमें किसी में दो कलम लगाया हुआ है किसी में तीन कलम लगाया हुआ है तो इसको उसी हिसाब से बोरी फाड करके और आ और इसे क्योंकि जो है बार बार नरसरी में जा करके और गुलाब के पेड़ को और गुड़हल के पेड़ को खरिदना काफी एक्सपेंसिफ पड़ जाता है तो यह हमने इसी तरीके से कलम लगाया है और यह हमारी नरसरी एक तरीके से है काफी सक्सेस हुई है कि मित्रों कलम काटने से पहले हमें यह ध्यान रखना है कि जो भी जिस भी टूल से कैंची या कटर से जो हम कलम काटेंगे उसको सेनिटाइज करना बहुत जरूरी है इसके लिए हम इसको सेनिटाइज करेंगे जिससे की हमाறे पौधे में हमारा जो हमने कलम काट की है उस पेकोई इनक्रेक्षन ना प्क! इसकी सफाई कर लिएके अ चैष civ कर लेंगे और खास चौर से कौर्णा का समय चला है जैसे अपने हाथों को साफ करते हैं मास्क साफ करते हैं उससी रीके से इसको भी हमने साफ करना है और साफ करने के बाद ही हमने करने हैं और उस्थान थोड़ा ब्राउनिश हो गया हो जो टहनी थोड़ी सी ब्राउनिश हो गई हो वहां से आप इसको काट सकते हैं यह काट लिए आपने अब इसमें देखिए कई ब्रांचेस हैं आपने इसको आठ से दस इंच का खोना चाहिए आपकी कलम और उसको आपने एक डिट हिंच अंदर भी डाल देना है इस तरीके से हमने एकी कलम काटी है और कोसिस करना है कि थोड़ा पकी हुई ब्रांच हो जब ब्रांच पकी हुई होगी तो आपकी कलम अच्छी तरीके से लग जाएगी इस तरीके से आपने इसकी कटिंग कर देनी है और कटिंग जब आप इसकी अच्छे तरीके से कर देंगे आप इसको हाथ से न कीजेगा कोसिस कीजेगा कि आप इसको कहीं चीज से ही करें अच्छे तरीके से ये लग जाएगी अब हम आपको इसको लगाने की प्रक्रिया बताते हैं अभी मैंने अपना एक चोटा सा गंबला तैयार कर लिया है और आप देख सकते होंगे इस गंबले में इसमें दो भाग मिट्टी का है और एक भाग वर्मी कमपोस्ट है इसमें और एक भाग इसमें रेता है तो इस तरीके से हमने चार भाग को मिक्स करके और हमने ये मिट्टी बनाई है जो कि एक बैग में लगाया है हमने और इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी निकलने के लिए डेनेश के लिए इसमें थोड़ा छेद कर देंगे कि जिससे पानी आसानी से जो भी हम इसमें पानी डालें वो पानी आसानी से इसमें से निकल सके इस तरीके से आपने इसमें चेद कर देना है गुमा गुमा करके चारों सर्फ किसी नुकिले धारदार आइटम से और इस तरीके से जिसमें छेद हो गया है और इसमें मिट्टी अच्छी तरीके से डाल दिया है हमने अब कोशिश करना है कि जो आपकी कलम है उसको आप सेठे की जैसे कलम होती है पहले चलती थी उसी तरीके से अब इसको छेलेजे हमारा अपना तरीका है हमारा अपना नुस्खा है अब इसको किस तरीके से लगाते हैं और देखिए हमारे पूरे जो कलम पहले की लगी हुई है वो भी सक्सेस हुई है हम इसमें ज्यादा कुछ न लगा दीजिए और एक कलम और हमें मिली हुई है उसको भी हमने इसी तरीके से किया हुआ है और इसको आप इस तरीके से बलेड से शार्प करके 45 डिग्रि का काटके इसको और इसको आप उगली से इस तरीके से काटके, और इसको आप आप सही तरीके से लगा दीजें, मित्रों इसमें पहले से ही हमने खाठ डाल रखा है वरमी कंपोस्ट नहीं मिलती है तो आप इसमें खाठ भी गोबर की डाल सकते हैं और इस तरीके से आपका गमला लग गया अब इसमें आपने कुछ करने की जरूरत नहीं है, इसकी मिट्टी थोड़ी नम है, तो इसमें पानी डालने की फिलहाल जरूरत नहीं है, और जिम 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 बारिज भी हो रही है, मित्रों, अगर हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो इसे आप लाइक करें, सेर करें और सब्सक्राइब करें हैपी कटिंग टेक केर